दोस्तों, यह बात तो आज तक किसी से छिपी नहीं है कि बॉलीवुड इंडस्ट्री में जितनी अटेंशन एक एक्टर को मिलती है, उतनी अटेंशन एक एक्ट्रेस को कभी भी नहीं मिलती है और यह ट्रेंड फ़िल्मों की शुरुआत से ही चला आ रहा है। लेकिन बॉलीवुड में कई ऐसी एक्ट्रेस मौजूद है जो इस एम्बेलिस को करारा जवाब देती है। इन एक्ट्रेस में एक नाम ग्लोबल स्टार बन चुकी Priyanka Chopra का भी है। एक्ट्रेस कभी भी अपना हक मांगने में कोई भी शर्म महसूस नहीं करती है। आज हम आपको Priyanka Chopra के एक ऐसे स्टेटमेंट के बारे में बताने वाले हैं, जिसे सुनकर शायद आप भी चौंक जाएँगे। तो चलिए आपको Priyanka Chopra के इस स्टेटमेंट से रूबरू करवाते हैं। यह बात उस समय की है जब बॉलीवुड एक्ट्रेस Priyanka Chopra काफ़ी टाइम बाद हिंदी फिल्मी गानों पर परफॉर्म करने वाली थी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक एक अवार्ड फ़ंक्शन के ऑर्गेनाइजर चाहते थे कि प्रियंका इस इवेंट में स्टेज परफॉर्मेंस करे, लेकिन Priyanka Chopra ने इतनी ज़्यादा फ़ीस मांगी कि जिसे सुनकर सब दंग ही रह गए। आपको बता दें कि Priyanka Chopra ने सिर्फ़ पाँच मिनट की परफॉर्मेंस के लिए पाँच करोड़ रुपए की मांग की थी, यानी कि एक मिनट के एक करोड़। और जब फैंस के सामने यह बात आई तो फैंस ने इस बात के लिए प्रियंका को जमकर ट्रोल भी किया, लेकिन Priyanka Chopra ने इस बात को लेकर कुछ भी नहीं कहा था। लेकिन जब Priyanka Chopra दूसरे इवेंट पर पहुँची थी, तब मीडिया रिपोर्टर्स ने प्रियंका से पूछा कि क्या आपने सच में पाँच मिनट के परफॉर्मेंस के लिए पाँच करोड़ रुपए की मांग की थी? प्रियंका ने कहा हाँ यह बात बिल्कुल सच है, लेकिन मैं ये पूछना चाहती हूँ कि अगर मेरी जगह कोई और सुपरस्टार एक्टर होता तो उससे भी इसी तरह के सवाल पूछे जाते शायद नहीं, क्योंकि कभी भी एक्टर्स को इस बारे में कुछ भी नहीं कहा जाता है। आगे प्रियंका कहती है कि मुझे पैसों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन आज मैं जिस लेवल पर हूँ और अपने काम के लिए जो पैसा ले रही हूँ वो एकदम करेक्ट है और वह जायज़ भी है। आज मैं जिस मुकाम पर हूँ उस मुकाम पर आने के लिए मैंने काफ़ी मेहनत की है, मुझे अपने काम का पैसा मिलना चाहिए। ऐसा पहली बार नहीं था जब Priyanka Chopra ने अपने ऊपर उठे सवालों का करारा जवाब दिया हो। Priyanka Chopra हमेशा ही अपने ऊपर हो रही कंट्रोवर्सी का मुंह तोड़ जवाब देती है। तो दोस्तों, आपका Priyanka Chopra के इस स्टेटमेंट के बारे में क्या कहना है, हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।